निलंबन के साथ ही 141 सांसद अब अंदर नहीं जा पाएँगे। संसद में इससे निलंबित विपक्षी सांसद, देखिए 19 सितंबर को उनचास सांसद जो हैं लोकसभा से वो निलंबित किए गए थे। 18 को 45 लोकसभा से और 33 राज्यसभा से किए गए थे। 14 सितंबर को 13 लोकसभा से और एक राज्यसभा से जो विपक्षी सांसद हैं उन्हें निलंबित किया गया था। कुल 107 और मतलब अगर आप ओवरऑल देख लें इतने दिनों में तो ये इतिहास में पहली बार हुआ है कि 141 सांसदों का निलंबन हुआ हो। इसको एक बड़ा मुद्दा अब विपक्ष बनाता हुआ भी नजर आ रहा है। लेकिन सीधे तौर पर विपक्ष जो बीजेपी है वो ये कह रही है कि वहाँ न कार्य होने दिया जा रहा है। 19 दिन का ये शीतकालीन सत्र जो बार-बार बाधाओं की वजह से रुक जा रहा था, तख्तियाँ लेकर आसन के पास पहुँचने की, यानी जो सारी मर्यादा है, जब सांसद उसको तोड़ेंगे तो ये फैसला स्पीकर का था और स्पीकर ने ये फैसला लिया है। किस पार्टी का कितना सांसद जो है वो निलंबित हुआ है आप देखिए, अगर कांग्रेस का तो सबसे ज्यादा सत्तावन कांग्रेस के सांसद निलंबित हुए, उसके बाद डीएमके, टीएमसी, जेडीयू, ये तमाम सांसद जो है वो निलंबित हुए हैं और लगातार विरोध इसी को लेकर चल रहा है और निलंबन वापसी की मांग भी हो रही है। निलंबन के साथ 141 सांसद अंदर तो नहीं जा सकेंगे, संसद परिसर के अंदर उन्हीं पहुँच कहाँ तक होगी, कहाँ जा सकेंगे, कहाँ तक रह सकेंगे। Aaj Tak संवाददाता जितेंद्र बहादुर की रिपोर्ट।
संसद के शीतकालीन सत्र में अब तक 141 सांसदों को सदन से निलंबित किया जा चुका है, जिसमें पंचानवे सांसद लोकसभा के हैं तो वहीं 46 सांसद राज्यसभा के हैं। ये सांसद जिनको सस्पेंड किया गया है वो सदन के अंदर नहीं जा सकते, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा की जो चैम्बर है इसके साथ ही लॉबी और गैलरी तक इनके जाने की मनाही होती है। इसके साथ ही इन सांसदों को जो डेली अलाउंस मिलता है वो भी नहीं मिलेगा। पार्लियामेंट्री कमेटी में कई सांसद हैं वो शामिल हैं, या तो उनकी अध्यक्षता ही लोग कर रहे हैं या फिर उसके मेंबर हैं। ये सांसद जब सस्पेंड जो हो गए हैं वो इन पार्लियामेंट्री कमेटी में भी नहीं जा सकते हैं। इसके साथ ही क्वेश्चन के लिए नोटिस भी इनकी तरफ से नहीं दिया जा सकता है। जानकारी ये भी है कि इन सांसदों को अगर बाहर कहीं जाना है और उसके लिए लोकसभा और राज्यसभा के सचिवालय को जानकारी देनी होती है तो उस दौरान इसको भी उनकी तरफ से नहीं दिया जा सकता है। इन सांसदों को लेकर के लगातार ये लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं कि इनको सस्पेंड किया गया है और इस वजह से सत्ता पक्ष जो है वो ये चाहता है कि कई महत्वपूर्ण बिल को पास कराया जाए जिसमें विपक्षी सांसद मौजूद न रहें। पर आपको बता दें कि ये जो सांसद हैं वो सदन के अंदर तो नहीं जा सकते हैं, लेकिन संसद का जो परिसर है यानी गांधी मूर्ति, इसके अलावा जो पुराना संसद है वहां भी जा सकते हैं। नए संसद में लीडर ऑफ अपोजिशन का जो ऑफिस है वहां तक इनको जाने की इजाजत होती है और वहां पर जाकर के अपनी बात उन नेताओं के सामने रख सकते हैं।
जितेंद्र बहादुर सिंह इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ भी चुके हैं। जितेंद्र, आज विपक्ष की रणनीति क्या दिखती है?
और देखिए अर्पिता, आज भी विपक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इस पूरे मुद्दे को लेकर के जो वो लोग सवाल उठा रहे हैं कि संसद की सुरक्षा में चूक हुई है, उस पर गृह मंत्री आकर के सदन के अंदर जवाब दें। लेकिन जिस तरीके की स्थिति बनी हुई है सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच में, वैसे में ये कहा जा सकता है कि जो बाकी बचे हुए सांसद हैं अगर वो हंगामा करते हैं तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती, क्योंकि जो जो स्पीकर की तरफ से कहा गया कि बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में जो मीटिंग हुई थी उस समय यह तय किया गया था कि किसी भी सांसद को सदन के अंदर आकर के जो वेल है वहां पर आकर के ना तो प्ले कार्ड वो दिखाएंगे ना पोस्टर बैनर दिखाएंगे। इस बात को लेकर के जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग का उल्लंघन सांसदों की तरफ से किया जा रहा है, इस वजह से इस तरीके की कार्रवाई हो रही है।
ठीक है
तो आपने देखा कि किस तरीके से पंचानवे सांसद जो हैं वो लोकसभा के अब तक निलंबित किए जा चुके हैं।
जी,
इसके अलावा राज्यसभा के छियालीस सांसद, तो कुल मिलाकर के एक सौ इकतालीस सांसद अब तक निलंबित हो चुके हैं और ये सदन के अंदर नहीं आ सकते हैं।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जितेंद्र तमाम जानकारी के लिए। अस्सी दिन बाद विपक्षी गठबंधन इंडिया की चौथी बैठक के बाद सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। तीन घंटे तक विपक्ष के दिग्गज नेता आगे की रणनीति पर चर्चा कर बाहर निकले तो सीटों के बंटवारे से लेकर प्रधानमंत्री उम्मीदवार तक कई मुद्दों पर सवाल उठे। बैठक के बाद Mallikarjun Kharge ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि सीटों के बंटवारे पर राज्य के स्तर पर फैसले लिए जाएंगे। इकतीस दिसंबर तक इस पर अंतिम फैसला किए जाने की उम्मीद है। मसला पश्चिम बंगाल था। खड़गे ने साफ किया कि प्रधानमंत्री उम्मीदवार के नाम पर फैसला चुनाव के बाद किया जाएगा। सांसदों के निलंबन के खिलाफ विपक्षी दल 22 दिसंबर को पूरे देश में विरोध प्रदर्शन भी करेंगे। बैठक में इस बैलेट पेपर के विकल्प के रूप में वीवीपैट लाने का प्रस्ताव भी रखा गया। इंडिया गठबंधन का प्रतिनिधिमंडल इस बारे में चुनाव आयोग के सामने प्रस्ताव भी रखने वाला है, लेकिन कौन होगा वो चेहरा? कई नाम, कई कयास, लेकिन अभी तक कोई सहमति नहीं बन पाई। संयोजक को लेकर भी सहमति नहीं बन पाई। हालांकि प्रस्ताव Mallikarjun Kharge का ममता बनर्जी ने रखा, जिस पर किसी की हां तो किसी की ना नजर आई।
सभी लोग जीत के आना है। जीत के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे। कौन प्राइम मिनिस्टर बनना ये बाद में की बात है। एमपीज अगर नहीं है तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फायदा है। तो इसीलिए हम पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़ के हम मेजॉरिटी लाने की कोशिश करेंगे। और बीजेपी आज जो और मोदी जी बहुत ये इतना एक दो तीन इलेक्शन होने के बाद उनको तो इतना घमंड आया कि अब देश में मेरे सिवाय कोई नहीं बचेगा या दुनिया में भी मैं एक ही लीडर हूं, प्रचार करते हैं। तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे। जो इंडिया गठबंधन का एक मुद्दा है कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेयरिंग का भी हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं, पहले वो लोग वहां पर एक दूसरे से समझौता करेंगे। अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता, उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे जो इंडिया गठबंधन के नेता लोग हैं उसको वो डिसाइड करेंगे।
तो अब आगे सीट शेयरिंग की बात हो रही है, लेकिन जो गठबंधन में अंदर लोग हैं अब वहीं से स्वर ये उठने लग गए हैं कि कोई एक चेहरा होना चाहिए, रथ का सारथी कौन होगा, इसी को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं। और ये चेहरे जो हैं जिन पर कयास लग रहे हैं कि आखिरकार नीतीश कुमार होंगे, अरविंद केजरीवाल होंगे, ममता बनर्जी चेहरा हो सकती हैं इस इंडिया गठबंधन की, या अखिलेश यादव। हर कोई अपनी दावेदारी कर रहा है। अखिलेश यादव बाहर निकल के कह रहे हैं कि अगर ये उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटें आ गई तो समझिए 2024 हमारा है। लेकिन सीधा सा मतलब ये है कि उनकी भी हिस्सेदारी, वो भी अपनी भागीदारी चाह रहे हैं। लेकिन फिलहाल Mallikarjun Kharge का प्रस्ताव ममता बनर्जी ने ही रखा, लेकिन अभी कोई सहमति चेहरे को लेकर नहीं बन पाई है। हालांकि यही ममता बनर्जी मीटिंग से पहले ये कहती हैं कि चुनाव के बाद ही चेहरे पर जो तय किया जाएगा, और लेकिन अभी फिलहाल ये तय नहीं किया जा पाया है कि कौन होगा वो चेहरा। जितेंद्र बहादुर सिंह हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, अभी तक सीट शेयरिंग तो दूर की बात, एक चेहरा सामने नहीं ला पाया गया है, यानी अभी आसान नहीं होने वाला है इंडिया गठबंधन, क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है बीजेपी पूरी तरीके से चुनाव में कूद भी चुकी है, तैयारियां बूथ लेवल पर हो रही है, और यहां पर जो अभी बुनियादी चीजें हैं उस पर भी कदम नहीं उठाए गए।
और इस गठबंधन को लेकर के ये कहा जा रहा है कि बहुत कठिन है डगर पनघट की, क्योंकि जब भी बैठक होती है उस बैठक के बाद अलग-अलग तरीके के बयान विपक्षी पार्टियों की तरफ से आ जाता है। अर्पिता, आपने देखा कि इस बैठक में प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर के नाम प्रपोज किया गया, ममता बनर्जी ने नाम प्रपोज किया गया, लेकिन उनकी पार्टी के नेताओं की तरफ से पहले कहा जाता रहा है कि ममता बनर्जी भी ऐसी बेहतर नेता हो सकती हैं और वो भी प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवार हो सकती हैं। तो इनकी पार्टी, जो विपक्षी पार्टियों का गठबंधन है 28 दलों का, वो अलग-अलग पार्टियों के जो बड़े-बड़े नेता हैं, उनके जो छोटे नेता हैं, सेकंड सीरीज के अगर नेताओं की बात करें तो उनकी तरफ से समय-समय पर यह कहा जाता रहा है कि उनके नेता भी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार हो सकते हैं, चाहे केजरीवाल हो, अखिलेश यादव हो, ममता बनर्जी हो, शरद पवार हो, इन तमाम नेताओं के जो उनकी पार्टी के नेता हैं उनकी तरफ से कहा जा चुका है। सबसे बड़ी बात यह है कि सीट शेयरिंग का फार्मूला किस तरीके से तय होगा। जिस फार्मूले को लेकर के नीतीश कुमार सबसे पहले चले थे, जिन्होंने कहा था कि वन सीट वन कैंडिडेट का फार्मूला अगर इस पर लागू हो जाता है तो वो लोग बेहतर प्रदर्शन करेंगे और 400 ज्यादा सीटें लेकर के वो लोग आ सकते हैं इस 2024 के चुनाव में। लेकिन सीट शेयरिंग का फार्मूला कैसे तय होगा, इस बात को लेकर के सवाल खड़े हो रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि क्या अखिलेश यादव जो ये बात कर रहे हैं कि 80 सीटों में अगर सीट शेयरिंग सही तरीके से हो गई तो बेहतर प्रदर्शन उत्तर प्रदेश में किया जाएगा, उस पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
जी।
कांग्रेस पार्टी 20 सीटें मांग रही है, अखिलेश यादव इतना देने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे पश्चिम बंगाल में देखा जा रहा है, इसी तरीके से पंजाब और दिल्ली में देखा जा रहा है कि वहां पर किस तरीके से सीट शेयरिंग होगी। तो ये एक फार्मूला है, उस फार्मूले पर ये लोग तैयार नहीं हो रहे हैं।
बिल्कुल, अरविंद केजरीवाल तो ये कह भी चुके हैं कि तेरह सीटों पर वो अपने उम्मीदवार उतारने वाले पंजाब को लेकर। तो इसी तरह हर दल जो है वो बयान दे रहा है और आम सहमति बना पाना बहुत चैलेंजिंग, बहुत मुश्किल है।